Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको Sticky notes के बारे में बताऊंगा, जो कि Windows 10 का बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले Sticky notes ओपन करते हैं। Sticky Note ओपन करने के लिए आपको यहाँ सर्च बार में टाइप करना है Sticky notes. जैसे Sticky notes करके एंटर करेंगे, ये आपका Sticky Note ओपन हो जाएगा। अब मैं आपको इसका एक छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूँ। Sticky notes को यूज़ करने का सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि जैसे मान लीजिए आप कुछ ऑनलाइन सर्च कर रहे हैं या आप कुछ स्टूडेंट हैं और ऑनलाइन स्टडी कर रहे हैं और इमीडिएटली आपको कुछ नोट डाउन करने की ज़रूरत है, तो उस केस में आप Sticky notes को यूज़ कर सकते हैं। आप कुछ भी टेक्स्ट को यहाँ पे पेस्ट या फिर आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं और ये ऑटोमेटिकली सेव हो जाता है। ये ना तो कहीं कॉपी होता है, ना ही किसी ड्राइव में मूव होता है, ये हमेशा desktop पे ही रहता है। इसकी लोकेशन हमेशा desktop पे ही रहती है। और इसका एक और बेनिफिट है, जैसे मान लीजिए आपने इसमें कुछ टाइप या कुछ भी पेस्ट किया है, उसके बाद अगर आपका सिस्टम रीस्टार्ट भी होता है या शटडाउन भी होता है और नेक्स्ट टाइम आपका सिस्टम जैसे ही बूट या स्टार्ट होता है तो आपको एज इट इज़ वैसे ही नोट मिलेगा जैसा कि आपने बिफोर शटडाउन या बिफोर रीस्टार्ट के वक्त रखा था। तो आइए अब मैं आपको इसका एक डेमो दे देता हूँ। तो जैसे ये हमारा एक Sticky Note है, जैसे इसमें मैं कुछ टाइप करता हूँ, हाय हेलो 1 2 3 टेस्ट। तो इसके मैं आपके कुछ फीचर्स वगैरह आपको बताता हूँ। तो जैसे मान लीजिए ये हमारे कुछ टेक्स्ट हैं, तो जैसे मैंने हाई को अभी हाईलाइट किया तो आप इसको बोल्ड कर सकते हैं, यहाँ से इटैलिक कर सकते हैं, अंडरलाइन कर सकते हैं टेक्स्ट को, इवन स्ट्राइक थ्रू कर सकते हैं, जैसे स्ट्राइक थ्रू दे सकते हैं आप इसको, और टॉगल बुलेट भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि वर्ड फाइल के कुछ फीचर्स हैं वो इसमें भी अवेलेबल हैं। तो ऐसे आप इसको स्ट्राइक थ्रू करने के बाद बुल, टॉगल बुलेट भी कर सकते हैं ईच एंड एवरी वर्ड को या किसी भी टेक्स्ट को। तो इस तरह से आप इसमें कुछ फीचर्स को यूज़ कर सकते हैं और ये आप अपने कीबोर्ड के शॉर्टकट से भी कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए ये टेस्ट है, या मैं इसमें और ऐड कर देता हूँ टेस्ट, तो आप इसको हाईलाइट करने के बाद कंट्रोल बी करेंगे तो ये बोल्ड हो जाएगा, अंडरलाइन हो जाएगा, कंट्रोल यू करेंगे तो अंडरलाइन हो जाएगा, और कंट्रोल टी करेंगे तो स्ट्राइक थ्रू हो जाएगा। तो इस तरह से आप कुछ इसके फीचर्स वगैरह यूज़ कर सकते हैं। और इवन आप इमेज तक ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे आप एक ऑप्शन देख रहे हैं, यहाँ पे ऐड इमेज का ऑप्शन है। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ desktop पे मेरे पास एक पिक्चर है, तो मैं इस पिक्चर को सिलेक्ट करके ओपन करता कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये एक पिक्चर भी इसमें ऐड हो गई है। तो और यहाँ से आप पिक्चर को डिलीट भी कर सकते हैं या सेव कर सकते हैं या व्यू कर सकते हैं। व्यू करेंगे तो इस तरह से आपको व्यू नज़र आएगा। तो ये इस तरह से इसके कुछ फीचर्स हैं Sticky notes के। तो जैसे मैं इसको डिलीट कर सकता हूँ यहाँ से, ये मुझसे पूछ रहा है this image will be deleted, तो हम इसको डिलीट कर देते हैं। अब मैं आपको इसके कुछ शॉर्टकट्स वगैरह बताता हूँ नोट्स के।
तो जैसे मान लीजिए अब ये मेरा एक नोट रेडी है, अब मुझे एक नया नोट खोलना है, तो यहाँ या तो आप यहाँ प्लस पे क्लिक करेंगे न्यू नोट ओपन हो जाएगा, या फिर मैं आपको इसका एक शॉर्टकट भी बताता हूँ। आपको कंट्रोल एन करना है। जैसे ही आप कंट्रोल एन करेंगे तो ये एक और नोट खुल जाएगा। जैसे मैं एक और ओपन कर लेता हूँ और एक और ओपन कर लेता हूँ तो ये हमारा अनदर नोट ओपन हो गया। तो इस तरह से आप कितने भी नोट ओपन कर सकते हैं। और मैं आपको इसका एक, एक और फीचर बताता हूँ नोट का। तो जैसे आप किसी इंडिविजुअल नोट को कलर भी कर सकते हैं। जैसे मैंने इसको ग्रीन कर दिया, इस नोट को मैं चारकोल कर देता हूँ, इस नोट को ब्लू कर देता हूँ। तो इस तरह से आप each and every single note को भी कलर कर सकते हैं। एक और इंटरेस्टिंग फीचर मैं आपको बताता हूँ। जैसे मान लीजिए अभी ये मेरे चार नोट्स ओपन है, तो मुझे इंडिविजुअल को एक एक क्लिक करके मुझे हाईलाइट करना पड़ रहा है। तो इसका एक शॉर्टकट मैं आपको बताता हूँ। जैसे मान लीजिए अभी मेरा ये हाईलाइट है और मुझे बाकियों को भी चेक करना है, तो मुझे कीबोर्ड पे प्रेस करना पड़ेगा कंट्रोल शिफ्ट और टैब। जैसे ही मैं टैब को वन बाय वन क्लिक करूँगा तो ये एक एक नोट हाईलाइट होता जाएगा। तो इस तरह से आप बहुत सारे नोट्स में से भी इस इंडिविजुअल को इमीडिएटली एक्सेस कर सकते हैं। और अब मैं आपको एक इसका एक और इंटरेस्टिंग फीचर बताता हूँ नोट का। तो जैसे मान लीजिए ये मेरे टेक्स्ट हैं, तो मैंने इन सभी टेक्स्ट को कॉपी किया और यहाँ सभी इंडिविजुअल नोट्स पे पेस्ट कर दिया, यहाँ भी पेस्ट कर दिया। अब जैसे मान लीजिए मुझे सभी नोट्स को एक, एक लाइन वाइज देखना है, मुझे एक लिस्ट में देखना है, तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा नोट्स लिस्ट। या तो आप यहाँ पे नोट्स लिस्ट क्लिक कर देंगे तो इस तरह से नोट्स आपके आ जाएंगे सभी, या फिर आप, आप इसका एक शॉर्टकट भी यूज़ कर सकते हैं कंट्रोल एच। तो जैसे ही आप कंट्रोल एच करेंगे तो ये सारे नोट्स आपके लाइन में आ जाएंगे। अब इसका एक और एक फ़ीचर मैं आपको यहाँ बताता हूँ। जैसे मान लीजिए मुझे आपको सभी नोट्स में से कोई एक कीवर्ड सेलेक्ट या सर्च करना है। जैसे मान लीजिए मैं हाई सर्च करता हूँ, तो हाई जहाँ जहाँ जिस भी नोट में हाई लिखा होगा वो सभी हाईलाइट हो जाएगा। या जैसे मान लीजिए मुझे टू सर्च करना है, तो जहाँ जहाँ जिस भी नोट्स में टू अवेलेबल होगा, टू टेक्स्ट होगा, टू न्यूमेरिक वर्ड होगा, वहाँ वहाँ ये हाईलाइट कर देगा और सभी को आप इसको यूज़ कर सकते हैं इंडिविजुअली। अब यहाँ से मैं इसको क्लोज़ करता हूँ। अब अब इंडिविजुअल को आप यहाँ पे कैसे क्लोज़ करेंगे, तो उसके लिए भी एक शॉर्टकट है, कंट्रोल डब्ल्यू, कंट्रोल डब्ल्यू और control W. So that's it. ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें कि मैंने आपको Sticky notes के बारे में बताया कि इसको कैसे यूज़ करना है और उसके फीचर्स और उसके कुछ शॉर्टकट्स के बारे में बताया। तो होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe कीजिएगा और कमेंट भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। Thank you so much.